हेलो फ्रेंड्स मैं हुदायत अलाविया आपका मेरी चैनल में स्वागत कोती हूँ आज हम बनाएंगे एक खुग्रे जिसको मैंने विटानिन टेस्ट किया है जो बहुती टेस्टी और हेल्थी है इसके साथ मैंने सोस की रेसिपी दी है जो बहुती टंगी टेस्ट है तो इससे देखने के लिए वीडियो अंत तक चरूर से देखें तो अब हम खुग्रा बनाना स्टाट करते ही इसके लिए क्या इंडिनेस चाहिए ये बताते हैं इसके लिए मैंने लिया है किनुका आटा मेदा चावल का आटा नमक अब हम इसका एक डव रेडि करेंगे इसके लिए एक बावल में मैंने इंडिन काटा डल दिया एक कप एक कप मेदा दोटे बस्पून चावल काटा टेस्ट अनुसान नमक उड़ दोटे बस्पून ओइल सबी चीजो को अच्छी तरसे मेक्स करते हुए इसका हम सॉप्ट डव रेडि करेंगे थोड़ा थाड़े पानी मिला की इसका हम डव रेडि करेंगे पराठी जैसा सॉफ्ट डव हमें रेडि करना है इसमें में नीचो चावल काटा डाला है इससे जो हमारा पड़ है वो क्रिस्पी अच्छी तरसे बनेगा इससी तरसे आप रेडि डव हो जाए तब इसे मसल लीजिए इसे मसल दे हुए डव को हम चिकना बनाएंगे राव हम इसे ठकके रग देते हैं और हम फिलिंग की सभी सामगरी देख लेते हैं इसके लिए मैंने लिया है 500 ग्रम उबले हुए आलू उबले हुए मटर वन काप वन काप केपसिकम बारिक कटे हुए अद्रक मीर्ज और लसुमकी पेश्ट दो बड़े टेबल स्पोन चीज नमक ओईल चिली फ्लेक्स और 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 एगन और हम दोओ इसका फिलिंग और नमक और रेगण और रेगण और रेगण और रेगण बनाना स्टार्ट करते ही इसके लिए एक पेन में हम ओल डाल देंगे ओल जब गर हो जाए तब हमें इसने अद्रक मीर्च और लसुमकी पेश्ट मिला लेनी है इसमें ही हम केप्सिकम भी डाल देंगे केप्सिकम बहुत नई काने है इससे थोड़ा क्रंची रखेंगे इसमें हम उबाले हुए मटर डालेंगे यह उप्सनल है यदि आपको मटर का टेश्ट नहीं पसंद आप ना डाले तो भी चलेगा सबी चीज़ को अच्छी तरह से मिक्स करतीचे इसमें हम चिली फ्लेक्स और और एक अंडो डालेंगे चिली फ्लेक्स और और दनक की स्मेल बहुत ही बढ़ी आ रही है इसमें टेश्ट आनों सार नमक डाल दीची और अब हम उबाले वोले आलो थे उसकी मेंने बारी कटिंग की है वो हम डालेंगे सबी चीजों को अच्छी तरसे मिला लीची गेस की फ्लेम हमें तीमी ही रखने हैं सबी चीजों अच्छी तरसे मिक्स हो गए है अब हम इसमें चीज डालेंगे चीज हमें लाश्ट में डालना है इसे पी मिस्त्रन में मिक्स कल दीचे कि हमारा फिलिंग रेडी हो गए है इसा हम साइट पर डग देंगे थोड़ा खंडा हो जाने कि बाध हम इसकी फिलिंग भरेंगे इसे हिलाते हुए इसे थोड़ा खंडा कर पीचे हमारा डव भी पहुते अच्छी तरस से रेडी है इस तर हम छोटे छोटे लुए बना लेंगे अब हम इसकी पूरी बनाए देंगे पूरी हमें थोड़ी थीक रखनी है इस तर से सारी पूरीय बनाके रेडी कर लेची रेडाई और साइड में मैंने ओयल गर्म करने की रख दिया है थिम्याच के इस तरह से हाथों की मदश से आप थोड़ा गटा बना लीची इस तरह से हाथ को फोल्ड कर लीची और इसमें ही फिलिंग भरकी आप बीच में से पहले दोनों छेड़े चोड़ दीची इसी तरह से अच्छी तरह से आप फोल्ड कीची यहांने कुक्रे का सेख दिया है इसे और रहातों की मगत से ही इसकी किनारिया चोड़ दीची यादि आपको इसकी नारिया ना आए तो किस तरह से बनाना है यह भी में बताती हूँ आपको इटालेल केलेशन है इस तरह से भी हम इसे बना सकते हो इसे तरह से फोक की मदद से आप इसकी डीजाइन तयार देंची जो किनारी है उस पर हम डीजाइन कर देंगे अब इस तरह से भी बना सकते हो यह हमार ओइल भी गरम हो गया है आप देख सकते हो अब हम इसने सारे कुकरे फ्राइ कर लेंगे मीडियम आज में ही हमें फ्राइ करना है मीडियम टूट स्लो करते चाहिए और इसे क्रिस्पी होने तक फ्राइ कीचिए खुग्रे का कलर लाइट ब्राउन रख्ये प्लताते हुए अच्छी तरसे सबी जगर से फ्राइ हो जाना चाहिए किनारिया इतनी अच्छी तरसे आप पेक कीचिए ताकि फिलिंग खुले नहीं लाइट ताकि आधे ताकि तरसे पाइब टेश्टी और इसे दास्ते में टीनर में अच्छी ताकि आधे टेश्टी हैं। ले सकते हो और बच्चों के टिफिन में भी आप इसे दे सकते हो यदि आपके कुग्रे में बैकिंग पाउडर डाले थोड़ा सा और इसे आप बेक करना चाहते हो तो 180 डिक्री पर आप 10 मिनिट तक इसे बेक कर सकते हो तो यह हमारे कुग्रे बनके रेडी है लाइट ब्राउ और हम एक सरी प्लेट में ले लेंगे इसका जो मैंने सोस बनाए है वह भी मैं आपको बता दी हूँ इसके लिए मैंने दो टेबल स्पून टॉमेटो केचप लिया है उसमें हम हाफ टी स्पून औरेगर नो डालेंगे 140 स्पून चिली फ्लेक्स डालेंगे और वन टेबल स्पून मायोनीस डालेंगे यह सोस खाने में बहुत ही टंगी टेस्ट है और गुग्रे की साथ तो बहुत ही अच्छा लगता है टापी से घर पे जरू से बनाएए सबी चीजों को अच्छी तरसे मेक्स कर लीजिए यह हमारा सोस बनके रेडी है इसे भी हम एक जरून बाउल में निकाल लेते हैं तो दोस्तों आपको यह मेरी रेसिपी कैसी लगी यह मुझे कॉमेंट्स बोक्स में जरूर से लिखे अगर अगर आप मेरी चैनल पर नए है तो इससे सब्सक्राइब जरूर से कीजिए ताकि इसी नए नए रेसिपी आपको मिलती रहे और मेरी चैनल को लाइक कीजिए और सेर कीजिए थेंक यू